नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं H P L T commission या LT Tet की जो तैयारियां कर रहे हैं उन विद्यार्थियों के लिए हमने कुछ एक बेहतरीन क्वेश्चन लाए हैं जो हमारे आधुनिक कालीन काव्य से है। और आधुनिक काल आप देखते हैं किसी भी परीक्षा के लिए अगर हिंदी से रिलेटेड आप परीक्षा देने जा रहे हैं तो आधुनिक काल से बहुत ज़्यादा प्रश्न आपके बनते हैं, चाहे वो काव्य की बात करें या फिर आपकी जो आधुनिक कालीन अन्य जो विधाएं रही हैं, चाहे गद्य विधाएं, हर एक जो विधा रही हो वहाँ से आपको यहाँ से ज़रूर प्रश्न बनता ही बनता है। तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण ये वीडियो होने वाला है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखेंगे। अगर आपको अच्छा लग रहा है हमारा प्रयास तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों, एक और चीज़ वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप भी हमारे कंप्लीट कोर्स को बाय करना चाहते हैं, जो हमारी लेक्चर्स हैं H P L T commission के लिए फोर मंथ के, उसमें लगभग आपको सौ से एक सौ बीस के आसपास तक के लेक्चर मिल जाएंगे, जिनको आप देख सकते हैं, जहां पर हमने प्रीवियस ईयर पेपर, जहां पर हमने मॉक टेस्ट और जहां पर हमने कंप्लीट जो हिंदी लिटरेचर और ग्रामर का सिलेबस है वो कंप्लीट करवाया हुआ है। तो बहुत कम प्राइस में आप उसको भी ले सकते हैं। तो चलिए अब बिना देर किए शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की, और सबसे पहले आज का पहला प्रश्न हम यहाँ पर देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न रखा गया है, देखिए, मोही तो मेरे कवित बनावत। हालांकि हमारा आज का जो ये लेक्चर है ये कंप्लीट बेस्ड है आपके पूरा का पूरा इसमें रहेंगे आपके आधुनिक काल के ही प्रश्न, लेकिन यहाँ पर जो पहला प्रश्न है ये हमने रीतिकाल से रखा है। रीतिकाल का एक प्रश्न है, देखिए, मोही तो मेरे कवित बनावत पंक्ति किसकी है। तो ये पहली बात तो ये है कि जितने भी आपके ये तीन कवि रहे हैं, ये तीनों क्या हैं आपके रीति मुक्त कवि हैं, ठाकुर, आलम और घनानंद। और यहाँ पर जो देव कवि हैं, देव आपके रीतिबद्ध हैं। ठीक है, एक प्रश्न आपको इस तरीके से भी बनता है जो अक्सर पूछा ही जाता है, खासकर रीतिकाल से, कि कौन सा रीतिबद्ध है या कौन सा रीति सिद्ध है। तो इस चीज़ को भी आप पढ़ के जरूर जाइए। यहाँ पर इस प्रश्न का जो उत्तर है देखिए वो है घनानंद। घनानंद की प्रसिद्ध पंक्ति क्या थी ये कंप्लीट, कि लोग है लागी कवित बनावत, मोहि तो मेरे कवित बनावत। ये वाली इनकी बहुत ही प्रसिद्ध पंक्ति है, कई बार ये परीक्षा में पूछी गई है और हो सकता है इस बार भी परीक्षा में पूछा जाए, तो आप इसको भी याद रख लीजिए। यहाँ पर अगर हम ठाकुर की बात करें, देखिए ठाकुर रीति मुक्त जो काव्यधारा रही उसके बहुत ही श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं और इनकी भी बहुत प्रसिद्ध पंक्तियां रही हैं। सेवक सिपाही हम उन राजपूतन के, ये वाली पंक्ति इनकी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और एक इनकी और पंक्ति है जिसमें ये इस तरीके से बताते फिरते हैं कि लोग आजकल कविता को करना क्या मान रहे हैं, खेल समझ रहे हैं, लोग हैं लागी कविता बना, मतलब इसका इनका कुछ इस तरीके की एक पंक्ति है कि लोग कवित करीबो खेल है जानियो। ठीक है, तो ये कहते हैं ठाकुर। और आलम, आलम को माना जाता है प्रेम की पीर और साथ ही साथ प्रेम की पीर और इश्क का दर्द इनके एक एक वाक्य में पाया जाता है। ये बात किसने कही है? ये शुक्ल ने इनके संदर्भ में कही है। ये भी रीति मुक्त काव्यधारा के प्रसिद्ध कवि हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर देव की, देखिए तो देव क्या हैं? देव आपके रीतिबद्ध काव्यधारा के प्रमुख कवि हैं और इनका पूरा नाम देवदत्त देव है। इटावा में इनका जन्म सोलह सौ तिहत्तर में हुआ था। जितने भी आपके रीतिबद्ध कवि या रीति सिद्ध रीति मुक्त रहे हैं, इनसे रिलेटेड आपको दे, आपने देखा होगा कि एक प्रश्न ऐसा जरूर पूछा जाता है कि किस कवि का जन्म वर्ष कौन सा रहा है। तो देव महत्वपूर्ण है और इनकी जो प्रसिद्ध पंक्ति पूछी जाती है देखिए वो यही है कि इन्होंने क्या माना, अभिधा शब्द शक्ति को ये प्रमुख मानते थे, तभी तो इन्होंने कहा कि अभिधा उत्तम काव्य है, मध्य लक्षणा लीन। तो ये चीज़ भी आप इनके बारे में याद रख सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है ये, इसको भी आप एक बार ज़रूर पढ़ के जाइए देव की पंक्ति को। तो ये था प्रश्न नंबर पहला आज के इस लेक्चर का। आई होप आप सब लोग इस प्रश्न को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर जो अगला प्रश्न है देखिए, इसमें क्या पूछ रहा है ये कि कौन सी प्रवृत्ति भारतेंदु युगीन नहीं है। तो इस तरीके का प्रश्न भी न सिर्फ आप भारतेंदु युग से देखेंगे बल्कि आपका आदिकाल से लेकर के आधुनिक काल तक, आपके समकालीन कविता तक, ना सिर्फ समकालीन कविता बल्कि हिंदी की जो कहानियाँ वगैरह रही हैं उनसे रिलेटेड भी आपको प्रश्न इस तरीके से देखने को मिलता है कि प्रत्येक युग की आपको एक प्रवृत्ति या विशेषता के बारे में ज़रूर पूछा जाएगा। तो आपका एक सबसे इंपॉर्टेंट काम ये होना चाहिए कि जितने भी आपके पास काल हैं, जितने भी आपके पास युग हैं, उन सब के बारे में आप उनकी जो प्रवृत्तियां हैं उनके बारे में ज़रूर पढ़ के जाएं। तो यहाँ पर भारतेंदु युग के बारे में पूछा गया है, तो भारतेंदु युग की जो प्रवृत्ति कौन सी नहीं है, चलिए देखते हैं। यहाँ पर भक्ति भावना की बात करें तो भक्ति भावना आप देखते हैं भारतेंदु युग में रही थी, क्योंकि स्वाभाविक था जब हम रीतिकाल से निकले थे तो भक्ति की ओर प्रवृत्त होना लगभग कुछ व्यक्ति, कुछ एक रचनाकारों ने यहाँ पर कोशिश की है इसकी ओर प्रवृत्त होने की, और भक्ति के कुछ एक आपको चाहे उसके काव्य जो है देखने को मिलता है। प्रकृति चित्रण, प्रकृति चित्रण भी आप देखते हैं भारतेंदु मंडल के कवियों में रहा है, चाहे आप बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन की बात करें, चाहे आप प्रताप नारायण मिश्र की बात करें, चाहे फिर भारतेंदु की ही बात क्यों ना करें, है ना। तो इन सब ने क्या किया है, आपकी प्रकृति चित्रण की बात थोड़ी थोड़ी अपने काव्य में की जरूर है। श्रृंगारिकता का पुट भी इस युग में आपको देखने को मिलता ही मिलता है। लेकिन जो आखिरी बात है देखिए, इतिवृत्तात्मकता। इतिवृत्तात्मकता का मतलब है वस्तु वर्णन, या जो आपके पुराने जो आपके पास काव्य है या पुराने जो आपके पौराणिक चीज़ें हैं उनका एक बार नए सिरे से यहाँ पर वस्तु जो वर्णन किया गया है उसी चीज़ को हम वस्तु वर्णन कहते हैं। मतलब वर्णनात्मक जो शैली है वही आपकी क्या है, इतिवृत्तात्मकता है। और ये जो चीज़ें हैं ये सबसे ज़्यादा आपको कहाँ पर दिखती हैं, आपके द्विवेदी युग में देखने को मिलती है इतिवृत्तात्मकता। तो यहाँ पर ये वाला जो है ये बहुत बार आपको पूछा जाता है ये प्रश्न कि कौन सी विशेषता जो है भारतेंदु युग की नहीं है या द्विवेदी युग की है। तो इतिवृत्तात्मकता जहाँ कहीं भी होगा तो इसका मतलब ये है कि ये वस्तु वर्णन है, ये पुराने जो आख्यान है आपके उसको नए सिरे से वर्णित करना है। तो ये आपको किस में दिखेगी, द्विवेदी युग में दिखेगी, भारतेंदु में नहीं। तो भारतेंदु युग में दिखेगा आपको समस्या पूर्ति। अब समस्या पूर्ति क्या होता है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। भारतेंदु युग की सबसे प्रमुख विशेषता समस्या पूर्ति को ही माना जाता है। तो ये था प्रश्न नंबर दूसरा आज का। आई होप आप इस प्रश्न को भी अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। हिंदी नई चाल में ढली सन 1873 ईस्वी में, यह प्रमुख कथन किसका है? तो दोस्तों ये वाला कथन जो है ना बहुत ही बेसिक है और बहुत ही कॉमन सा प्रश्न है। इस तरीके का प्रश्न आपको LT Tet और कमीशन में जरूर देखने को मिलता है। तो ये बात कही थी भारतेंदु हरिश्चंद्र ने 1873 ईस्वी में, कहाँ पर इनका एक लेख छपा है कालचक्र, जिसकी भूमिका में इन्होंने ये बात कही थी। तो इस चीज़ को भी आप याद रख सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने कहा था कि आपका क्या है कि हिंदी नई चाल में ढली सन 1873 ईस्वी में। बहुत बार ये प्रश्न पूछा गया है, कई बार इस तरीके से भी ये प्रश्न पूछा जाता है कि हिंदी नई चाल में ढली किस वर्ष, आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है भारतेंदु हरिश्चंद्र के अनुसार। तो आपने 1873 याद रखना है इसमें सिंपली सा। प्रताप नारायण मिश्र से भी आपको एक आधी पंक्ति जरूर पूछी जाती है, जपो निरंतर एक जुबान हिंदी हिंदू हिंदुस्तान। तो ये वाली प्रसिद्ध पंक्ति प्रताप नारायण मिश्र की है। ठाकुर जगमोहन सिंह, ये भी आपके भारतेंदु मंडल के ही कवि हैं। इनकी रचनाओं को याद रखने की एक सिंपल सी ट्रिक है, वो है श्यामा। आप इनके श्यामा सरोजनी, श्यामा लता, इस तरीके के आप देखेंगे कि इनकी रचनाओं में श्यामा शब्द का ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है, तो आप इसको भी याद रख सकते हैं। एंड इसके अलावा जो यहाँ पर राधा कृष्ण दास है, तो राधा कृष्ण दास भारतेंदु हरिश्चंद्र के फुफेरे भाई थे। ये प्रश्न भी आपको कई बार पूछा जाता है। इनकी दो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, कौन कौन सी हैं ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो सब के सब कवि क्या हैं आपके, ये रहे आपके भारतेंदु युगीन कवि। एक प्रश्न आपको ऐसा भी पूछा जाएगा देखना कि कौन सा कवि भारतेंदु युग का है या फिर कौन सा नहीं है, ऐसा प्रश्न भी पूछा जाता है। न सिर्फ भारतेंदु युग का बल्कि हर एक युग के कवियों को आपको थोड़ा थोड़ा पूछा जाएगा, तो उस चीज़ को भी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर देखिए, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए किस कवि की पंक्ति है? तो ये वाली पंक्ति भी बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है दोस्तों। हर एक परीक्षा में आप देखते हैं कि इस तरीके की पंक्तियां रखी ही रखी जाती हैं। खासकर किन किन लोगों की आपको पंक्तियां रखनी है आधुनिक काल से याद, ये चीज़ समझना जरूरी है। अगर भारतेंदु मंडल से पूछा जाए देखिए, तो एक तो आपको भारतेंदु हरिश्चंद्र की पूछी जाएगी, दूसरी प्रताप नारायण मिश्र की पूछी जाएगी, उसके बाद द्विवेदी युग में वहाँ पर महावीर प्रसाद द्विवेदी, हरिऔध और आपके जो तीसरे नंबर पर आते हैं मैथिली शरण गुप्त। सबसे ज़्यादा जो पंक्तियां हैं मैथिली शरण गुप्त की बनती हैं, तो आप उसको भी पढ़ के जाइए। इसके अलावा और की होगी तो हम आगे वाले लेक्चर में आपको उसको भी बता दूंगा कि किन किन युगों से आपको किस किस कवि की पंक्तियां याद रखनी है। तो मैं इसके लिए भी आपके लिए कंप्लीट लेक्चर लेके आऊँगा जिसमें हम ये चीज़ बताएंगे कि किस युग की पंक्तियां ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो छायावाद से जयशंकर प्रसाद इंपॉर्टेंट हैं और जगन्नाथ दास रत्नाकर की पंक्तियों से रिलेटेड आपको कोई भी प्रश्न वैसे नहीं बनेगा, ये चीज़ आपने याद रखनी है।
तो यहाँ पर ये वाली जो पंक्तियाँ हैं देखिए ये किसकी हैं, ये भारतेंदु हरिश्चंद्र की हैं, प्रसिद्ध पंक्तियाँ तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट पंक्तियाँ हैं, इनको आप ज़रूर याद रख लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए यहाँ पर ये कह रहे हैं भारत बारहमासा के रचयिता कौन है। तो भारत बारहमासा इंपॉर्टेंट है ये वाली रचना, इसको आप इन्वर्टेड कॉमा में लिख दीजिए भारत बारहमासा को। तो इसके जो रचयिता हैं देखिए ये रहे आपके राधा कृष्ण दास। तो यहाँ पर राधा कृष्ण दास और राधाचरण गोस्वामी दोनों ही भारतेंदु युग के कवि हैं और इसमें थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो जाता है कई बार नाम से, क्योंकि राधा कृष्ण और राधाचरण दोनों के नाम लगभग सेम सेम ही हैं, लेकिन आपको याद रखना है राधाचरण गोस्वामी की जो रचना रही देखिए वो थी नवभक्तमाल। तो इस चीज़ को आप याद रखना, इनकी ये रचना रही भारतेंदु युगीन नवभक्तमाल। और राधा कृष्ण दास भारत बारहमासा और दूसरी लिखी इन्होंने देश दशा। तो ये दो रचनाएं इन्होंने रची हैं राधा कृष्ण दास ने। इंपॉर्टेंट चीज़ है और इंपॉर्टेंट सा प्रश्न है ये, भारतेंदु युग से कई बार इनकी रचनाओं को पूछा जाता है। अंबिका दत्त व्यास, इनको सुकवि की उपाधि मिली थी, इसलिए इन्होंने सुकवि सतसई और हो हो होरी और साथ ही साथ बिहारी बिहार इनकी प्रसिद्ध रचनाएं रही हैं। तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। अंबिका दत्त व्यास से भारतेंदु हरिश्चंद्र की बहुत ज़्यादा रचनाएं रही हैं, लगभग सत्तर के आसपास इनके जो काव्य संग्रह माने जाते हैं वो सब के सब आपको याद नहीं रखने हैं, कभी भी इनके इतने ज़्यादा नहीं पूछे जाते। इन्होंने कुछ एक शैलियों में, अलग अलग शैलियों में इन्होंने काव्य रचनाएं रची हैं। तो लास्ट टाइम आप देखेंगे कि जो अभी पीछे दिसंबर 2020 में प्रश्न एक पूछा गया था इनके बारे में कि किस शैली में इन्होंने लिखा था, है ना, तो इंद्र सभा वगैरह वगैरह थी इनकी, बंदर सभा, ठीक है, तो वो किस शैली में इन्होंने लिखी है, चाहे पैरोडी है, चाहे स्यापा है, चाहे गाली है, चाहे लावनी है, तो इनके वहाँ से वैसा प्रश्न बनता है। बाकी रचनाओं से रिलेटेड इनका कोई वैसे प्रश्न नहीं बनेगा, ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। I hope आप ये वाला प्रश्न भी अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर रचा गया है देखिए साकेत। तो सबसे पहली बात तो यही है कि साकेत किसकी रचना है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। साकेत की रचना का मूल उद्देश्य क्या है? तो साकेत हम सब लोग जानते हैं कि साकेत मैथिली शरण गुप्त का सबसे प्रसिद्ध काव्य संग्रह माना जाता है और इसका जो रचना काल था देखिए ये 1931 में था। और 1931 में अयोध्या सिंह उपाध्याय का एक रीति निरूपक ग्रंथ आया दोस्तों, वो कौन सा है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है वो भी, उसको भी कई बार पूछा जाता है, तो आप वो मुझे बता सकते हैं। साकेत 1931 मैथिली शरण गुप्त की प्रसिद्ध रचना। मूल उद्देश्य पूछा गया, देखना यहाँ पर इस शब्द को फोकस करना, तो इस चीज़ को आप याद रखिए कि साकेत की रचना का मूल उद्देश्य पूछा गया है। तो इसका जो मूल उद्देश्य क्या है देखिए, वो है उर्मिला के महत्व को समझना, मतलब उसको ज़्यादा महत्व देना उर्मिला का, ठीक है। यहाँ पर देश प्रेम की भावना वैसे तो है लेकिन मूल नहीं है। मूल क्या है? मूल उर्मिला है। रामकथा है, स्वाभाविक सी बात है कि उर्मिला का जिक्र होगा तो रामकथा होगी ही होगी, लेकिन इसलिए मैंने आपको कहा था कि प्रश्न को आपने सही तरीके से समझना है कि बात पूछी क्या गया है।
है ना। तो यहाँ पर है मूल उद्देश्य क्या है, तो ये था इसका उर्मिला का महत्व। तो उपरोक्त सभी बिल्कुल सही आंसर नहीं होगा, यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा आपका उर्मिला का महत्व, विकल्प नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर जो रखा गया है, देखिए ये रखा गया है आपका जो गोल्ड स्मिथ के डेजर्ट विलेज का हिंदी अनुवाद ऊजड़ ग्राम नाम से किसने किया था। ये ऊजड़ ग्राम आपको कई बार सीधे टू द पॉइंट भी पूछी जाती है कि ऊजड़ ग्राम के रचयिता कौन है, या फिर ऊजड़ ग्राम से ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि ये मौलिक रचना है या अनुदित रचना है। तो ये किसकी रचना है? ये आपके श्रीधर पाठक जी की रचना है। तो ऊजड़ ग्राम क्या है? ये एक अनुदित रचना है, ठीक है। इस चीज़ को भी आप याद रखना है। गोल्ड स्मिथ ने लिखी है डेजर्ट विलेज मूल जो रचना है। देखिए कई बार आपको इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, ऊजड़ ग्राम की जो मौलिक रचना है या मूल जो रचना है वो कौन सी है, तो वो है गोल्डस्मिथ द्वारा रचित डेजर्ट विलेज, श्रीधर पाठक। तो श्रीधर पाठक आप सब लोग जानते हैं भारत द्विवेदी युग के पहले प्रमुख कवि माने जाते हैं और स्वच्छंदतावाद के इनको प्रवर्तक भी माना जाता है। तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख के जाइए, आपके श्रीधर पाठक भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं द्विवेदी युग से, ठीक है। तो इनको भी आपको याद रखना पड़ेगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन यहाँ पर रखा गया है देखिए ये है, द्विवेदी युगीन किस कवि को ब्रज कोकिल के नाम से जाना जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। देखिए यहाँ पर इस तरीके का प्रश्न भी आपको देखने को मिल सकता है। आपने देखा होगा कि द्विवेदी युग में दो महत्वपूर्ण कवि ऐसे रहे जिन्होंने ब्रज भाषा में ही रचनाएं रची हैं, खड़ी बोली हिंदी में नहीं। तो ऐसे कौन कौन से रहे? एक तो रहे आपके जगन्नाथ दास रत्नाकर, दूसरे रहे सत्यनारायण कविरतन। तो स्वाभाविक सा तौर पर था कि आपका इनमें इन दोनों में से ही इसका सही आंसर होगा। तो ये दो आपके ऑलरेडी ही इससे निकल जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए द्विवेदी युग में महत्वपूर्ण बात यह भी रही कि जो महावीर प्रसाद द्विवेदी रहे उन्होंने क्या माना, उन्होंने एक ही भाषा में आपका दोनों तरीके से रचनाएं करने पर बल दिया। आप देखेंगे भारतेंदु युग में क्या था, ब्रजभाषा में काव्य रचा जा रहा था और खड़ी बोली में जो गद्य रचनाएं रची जा रही थी। लेकिन महावीर प्रसाद द्विवेदी ने क्या किया, इन्होंने कहा कि एक ही लैंग्वेज में आपकी क्या होनी चाहिए, एक ही भाषा में साहित्य की रचना होनी चाहिए। और हिंदी को परिनिष्ठित और परिमार्जित करने का काम सबसे ज़्यादा अगर किसी व्यक्ति ने किया है तो वो कौन रहे हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ही रहे हैं। इस चीज़ को भी आपने याद रखना है। और द्विवेदी युग को आधुनिकता का प्रांगण कहा जाता है, प्रवेश द्वार भारतेंदु युग को, और प्रांगण किसको कहा जाता है, द्विवेदी युग को कहा जाता है। इस चीज़ को आप थोड़ा सा याद रख के जाइए, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो आपके पास विकल्प दो आ गए, सत्यनारायण कविरतन और जगन्नाथ दास रत्नाकर। अब देखिए जगन्नाथ दास रत्नाकर ये जकी उपनाम से लिखते थे, इस चीज़ को भी आपने ध्यान रखना है। लेकिन यहाँ पर पूछा क्या गया है, ब्रज कोकिल। तो ब्रज कोकिल की जो उपाधि मिली इस युग में वो किसको मिली, वो मिली सत्यनारायण कविरतन को। तो ये वाला आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, सत्यनारायण कविरतन। जबकि जगन्नाथ दास रत्नाकर इन इनको क्या माना जाता है, इन्होंने आपके भक्ति काल और रीति काल के बीच एक समन्वय स्थापित करने की बात कही थी, तो समन्वयक कवि के रूप में इनको जाना जाता है जगन्नाथ दास रत्नाकर को। महत्वपूर्ण है देखना, इनकी जो प्रसिद्ध रचना रही रत्नाकर की वो थी उद्धव शतक। लेकिन सत्यनारायण कविरत्न ने सिर्फ दो रचनाएं लिखी हैं, प्रेम केली और जो दूसरी रचना रही इनकी देखिए वो कौन सी मानी जाती है, वो मानी जाती है इनकी भ्रमरदूत। तो ये वाली इनकी बहुत ही श्रेष्ठ रचना रही है भ्रमरदूत, इसको भी आप याद रख लीजिए। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी, ब्रजकोकिल के नाम से किसको जाना जाता है द्विवेदी युग में, तो वो रहे आपके सत्यनारायण कविरत्न। आई होप आप लोगों का ये वाला प्रश्न भी अच्छे से आपको समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए, भारतेंदु और द्विवेदी युग को जोड़ने वाली कड़ी का कवि किसे कहा जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही सिंपल साधारण सा क्वेश्चन है। ऐसे प्रश्न आपको टेट या LT Commission दोनों में ही पूछे जाते हैं। तो दोनों जो आप तैयारियां कर रहे हैं एलटी वाले भी और कमीशन वाले भी, तो दोनों के लिए ये चीज़ बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर सिंपल सा ये प्रश्न था, बाल मुकुंद गुप्त इसका सही आंसर हो जाना था। ठीक है, तो ये आपने ध्यान रखना है, बाल मुकुंद गुप्त को क्या कहा जाता है, इनको कहा जाता है द्विवेदी युग और भारतेंदु युग को जोड़ने वाली कड़ी का कवि। रामनरेश त्रिपाठी भारतेंदु मंडल के कवि रहे हैं, सॉरी भारतेंदु युग के, मंडल के नहीं, मंडल के ही से बाहर के रहे। मंडल में आपके चार पांच कवि श्रेष्ठ आते हैं, जिसमें श्रीधर पाठक, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, मैथिली शरण गुप्त, महावीर प्रसाद द्विवेदी और आपका रामचरित उपाध्याय, ये नाम जुड़ जाएंगे। लेकिन द्विवेदी मंडल के बाहर के कुछ एक कवि हैं, हालांकि युग उनका द्विवेदी युग रहा तो उसमें आपका रामनरेश त्रिपाठी का नाम भी आता है। ठीक है, इस चीज़ को भी आपने ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। रामनरेश त्रिपाठी भी द्विवेदी युग से, इनकी रचनाओं के बारे में भी कई बार पूछा जाता है। मुकुटधर पांडे, तो ये छायावाद के प्रवर्तकों में इनका नाम आता है। लोचना प्रसाद पांडे इनके भाई रहे, जिन्होंने गीति काव्य का प्रवर्तन किया था सबसे पहले। ठीक है, तो गीति काव्य शब्द का प्रवर्तन किसने किया है, लोचना प्रसाद पांडे। ये इनके बारे में महत्वपूर्ण चीज़ है। आई होप इस प्रश्न को भी आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि कड़ी का काम किसने किया, बाल मुकुंद गुप्त ने किया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए, प्रियपति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जलनिधि डूबी का सहारा कहाँ है, किसकी पंक्ति है? तो ये वाली पंक्तियाँ सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि ये वाली पंक्तियाँ किस रचना से ली गई हैं। अगर आपको रचना याद आ गई तो समझिए डेफिनेटली आप क्या कर लेंगे, इसको सही तरीके से समझ जाएंगे। तो ये है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की एक रचना है देखिए, प्रिय प्रवास, जो हिंदी खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। तो उसकी ये रचनाएं हैं। और किसने कही थी ये, ये यशोदा की पंक्तियां हैं जब कृष्ण चले जाते हैं मथुरा। ठीक है, तो वहाँ पर देखिए आपका जो प्रिय प्रवास है, इसका जो दूसरा नाम क्या है, ब्रज आंगना विलाप है। कृष्ण के बचपन से लेकर के मथुरा जाने तक का जो चित्रण इसमें बताया गया है कि जब वो मथुरा चले जाते हैं उसके बाद जो यशोदा है उसके जो विरह की कथा है वो सारी की सारी आपको प्रिय प्रवास में दिखेगी। कई बार इस तरीके से भी आपको ये प्रश्न पूछा जाता है। तो प्रियपति वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है, दुख जल निधि डूबी का सहारा कहाँ है, प्रिय प्रवास की ये प्रसिद्ध पंक्तियां हैं जिसके रचनाकार रहे हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। तो यहाँ पर जितने भी ये चारों के चारों कवि रहे हैं इनकी पंक्तियों को आप थोड़ा सा पढ़ के ज़रूर जाएं, क्योंकि इनकी पंक्तियाँ ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं जो आपको परीक्षा में थोड़ी सी परेशानी में डाल सकती हैं, इसलिए आप इन इन राइटर्स की पंक्तियों को ज़रूर पढ़ के जाइए। देखिए, इस तरीके के जो भी आपके मॉक टेस्ट हैं उनको करवाने का मतलब ये नहीं है कि आपको यही प्रश्न पूछे जाएंगे, लेकिन पैटर्न आपका ऐसा ही रहेगा। ये चीज़ आपके लिए हेल्प हो सकती है और इसी बहाने आप जो है उन चीज़ों को पढ़ सकते हैं अच्छे तरीके से। I hope आप सब लोग एंजॉय कर रहे होंगे इस प्रश्नोत्तरी को। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए, खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो इस प्रश्न को अभी हमने डिस्कस किया था, तो ये प्रिय प्रवास है जिसका रचना काल रहा 1914। अगर आप साकेत की बात करेंगे देखिए तो साकेत 1931 में था, वैदेही वनवास 1941 में रहा और कामायनी 1935 में रहा। तो इस आधार पर सबसे पहले कौन आया? प्रिय प्रवास ही आया। तो खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसको माना जाता है? प्रिय प्रवास को माना जाता है। वैदेही वनवास ये भी हरिऔध की ही रचना रही है ना। तो हरिऔध इसमें सीता के निर्वासन की कथा है, जब राम उसका परित्याग कर देते हैं, ठीक है। साकेत 1931 जिसमें उर्मिला के महत्व को स्वीकार किया गया है, और कामायनी आप सब लोग जानते हैं जयशंकर प्रसाद की प्रसिद्धि का आधार है। और आधुनिक युग का खड़ी बोली हिंदी का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य किसको माना जाता है? कामायनी को ही माना जाता है, जिसमें आपके कितने सर्ग हैं? 15 सर्ग हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है ये वाला प्रश्न भी, यहाँ से भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कौन किसका रचनाकाल है, रचनाकार है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, स्वच्छंदतावाद, यहाँ पर स्वच्छतावाद हो गया, इसको आप ठीक कर लीजिए। स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक कवि किसे माना जाता है? तो स्वच्छंदतावाद अभी इस प्रश्न को भी हमने वैसे पहले देख लिया था, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो श्रीधर पाठक होगा। ये स्वच्छंदतावादी प्रथम कवि माने जाते हैं जिन्होंने राजभक्ति परक और जो आपका देशभक्ति परक दोनों तरीके की रचनाएं इन्होंने रची हैं। जॉर्ज वंदना इनकी राजभक्ति परक श्रेष्ठ रचना रही है, उस चीज़ को भी आपसे पूछा जा सकता है। ज़्यादातर इन्होंने अनुदित रचनाएं रची हैं जिसमें आपकी जो एकांतवास योगी है, उजड़ ग्राम है, ये जो पंक्ति जो इनकी रचनाएं रही देखिए ये कैसी हैं, अनुदित हैं। लेकिन इसके अलावा इनकी मौलिक रचनाएं भी आती हैं कुछ एक, तो उनको भी आप एक बार ज़रूर याद करके जाइए, क्योंकि ज़्यादातर इनकी रचनाएं क्या रही हैं, आपकी अनुदित ही रही हैं। ऋतु संहार और कालिदास का भी इन्होंने अनुवाद किया है, ये चीज़ भी आपको थोड़ा बहुत याद रखनी है श्रीधर पाठक से। रामनरेश त्रिपाठी तो ये दूसरे माने जाते हैं, और मुकुटधर पांडे, मुकुटधर पांडे और सियाराम शरण गुप्त ये यहाँ पर नहीं होंगे। थोड़ा थोड़ा इनके बारे में अगर आप पढ़ सकते हैं तो ठीक है। मुकुटधर पांडे वैसे छायावाद के बारे में आता है इनका जिक्र कि छायावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग इन्होंने ही किया था। सियाराम शरण गुप्त ये गांधीवादी दर्शन से प्रभावित रहे हैं और इन्होंने बापू लिखी थी जो एक इनकी श्रेष्ठ कृति मानी जाती है, उसको आपने ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है सियाराम शरण गुप्त जो मैथिली शरण गुप्त के भाई थे, ठीक है, तो ये याद रखिए आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, राष्ट्र प्रेम की कविताएं त्रिशूल उपनाम से किस कवि ने लिखी थी?
तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आपने देखा होगा त्रिशूल जो उपनाम है ये रहा गया प्रसाद शुक्ल स्नेही का। देखिए इनके दो उपनाम हैं, एक त्रिशूल है, दूसरा स्नेही है। त्रिशूल उपनाम से इन्होंने राष्ट्र प्रेम की कविताएं लिखी और स्नेही उपनाम से इन्होंने श्रृंगारिक कविताएं लिखी। अब श्रृंगार कैसे लिखते हैं, कुछ एक लोगों को ये गलत लगेगा। अब श्रृंगार का जो सही आंसर है, देखिए श्रृंगार जो लिखा जाता है वो इस तरीके से ही लिखा जाता है। अगर यहाँ पर नीचे मैं दूसरा डंडा लगा देता हूँ यहाँ से, तो ये क्या हो जाएगा, ये अपने आप में गलत हो जाएगा। तो इसको आपने यहाँ पर नहीं लगाना है। श्रृंगार कई बार आपको शुद्ध वर्तनी लिखने को आती है तो आप उसको इस तरीके से ही लिखिए। हालांकि यहाँ पर ऊपर आप देखेंगे पूछा क्या गया है, राष्ट्र प्रेम की कविताएं, तो राष्ट्र प्रेम की त्रिशूल नाम से और श्रृंगारिक जो कविताएं हो जाएंगी वो स्नेही उपनाम से इन्होंने लिखी हैं। और कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि जो आपके गया प्रसाद शुक्ल स्नेही रहे ये किस युग के कवि थे, तो ये थे भारतेंदु युगीन श्रेष्ठ कवि। और इनकी जो देशभक्ति पर कविता रही देखिए वो कौन सी थी, राष्ट्रीय वीणा और कृषक क्रंदन। ये इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, इनसे रिलेटेड प्रश्न भी पूछा जाता है। तो बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन भारतेंदु युगीन रहे और माखनलाल चतुर्वेदी हम सब लोग जानते हैं कि राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के प्रमुख कवि रहे। तो यहाँ पर ये दो आंसर नहीं होंगे, यहाँ पर गया प्रसाद शुक्ल स्नेही इसका सही आंसर होगा, इन्होंने ही लिखी थी राष्ट्र प्रेम की कविताएं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है देखिए, देशभक्त वीरो मरने से नेक नहीं डरना होगा, है ना, ये वाली पंक्तियां किसकी हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं ये, very very important. LT TET और Lt Commission के लिए ये पंक्तियां आप ज़रूर याद रख के जाइए, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपको बनता ही बनता है, खासकर राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के जो कवि रहे, है ना, या राष्ट्रीयता का स्वर जिनके काव्य में देखने को मिलता है वो आपसे पूछे जा सकते हैं। यहाँ पर इसका जो सही आंसर होगा देखिए वो होगा नाथूराम शर्मा शंकर। हालांकि नाथूराम शर्मा शंकर क्या हैं, राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के अंतर्गत नहीं आते हैं, ये द्विवेदी युग के अंतर्गत आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पर इनकी जो देशभक्ति परक जो कविताएं हैं, जो रचना है देखिए, जो इनकी प्रमुख पंक्ति है ये वाली कई बार पूछी गई है कि देशभक्त वीरों मरने से नेक नहीं डरना होगा, प्राणों का बलिदान देश की खातिर करना होगा। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये, देश की वेदी पर कुछ इस तरीके से है ये आगे पंक्तियाँ, इसको आपने देख लेना, एग्जैक्ट पंक्तियाँ है ना क्या हैं, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको आप एक बार जरूर याद रखिए, बहुत बार पूछी जाती है। बालकृष्ण शर्मा नवीन, तो इनकी विप्लव गायन है, एक हिलोर इधर से आए एक हिलोर उधर से आए, ऐसी इनकी एक पंक्ति है, उसको भी आप याद रख लीजिए। माखनलाल चतुर्वेदी की कैदी और कोकिल और दूसरी पुष्प की अभिलाषा, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण इनकी वो कविताएं हैं, उनसे रिलेटेड भी पूछा जाता है। माखनलाल चतुर्वेदी एक भारतीय आत्मा के नाम से भी इनको जानते हैं हम। और सुभद्रा कुमारी चौहान की झांसी की रानी प्रसिद्ध कविता, उसको भी आप याद रख के जा सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न भी।
आई होप आप लोगों ने इस प्रश्न को भी सही तरीके से समझा होगा और जितने भी इसके विकल्प हैं उनको भी आपने अच्छे तरीके से जाना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मैथिली शरण गुप्त को किस रचना पर मंगला प्रसाद पारितोषिक मिला? तो मैथिली शरण गुप्त को जो मंगला प्रसाद पारितोषिक मिला था, देखिए 1934 के आसपास मिला था साकेत नामक रचना पर। तो इसको भी आपने याद रख लेना है। साकेत बहुत ही महत्वपूर्ण कृति है इनकी। भारत भारती की जो रचना रची देखिए ये इन्होंने 1912 में की थी। भारत भारती इनकी देशभक्तिपूर्ण एक रचना मानी जाती है जो निबंधात्मक शैली में इन्होंने लिखी है। इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख के जाइए। यशोधरा, विष्णुप्रिया, पंचवटी, ये सब की सब रचनाएं किसकी हैं? मैथिली शरण गुप्त की हैं। इनका रचना काल कब है ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए, एक बार इसको भी पढ़ के जाइए। मैथिली शरण गुप्त ने सबसे ज़्यादा प्रबंध काव्य लिखे हैं, इस चीज़ के बारे में भी आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। मैथिली शरण गुप्त से आपको बहुत ज़्यादा प्रश्न बनेंगे द्विवेदी युग से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। अगला जो प्रश्न यहाँ पर रखा गया है वो है आपका, देखिए असंगत कथन बताइए। हालांकि इस तरीके का प्रश्न आपको LT Tet या कमीशन में नहीं दिखेगा, लेकिन हो सकता है कभी कभार आपको पूछ लिया जाए इस तरीके से भी, तो आप ऐसे प्रश्नों के लिए भी तैयार रहें, क्योंकि डे बाय डे आप देखते हैं कि परीक्षा का जो पैटर्न है वो थोड़ा सा चेंज होता जा रहा है। हालांकि आपको वैसे टू द पॉइंट ही प्रश्न पूछे जाते हैं, या तो कौन किस युग का कवि है, या उसकी रचना कौन सी है, या फिर उसका रचना वर्ष क्या है, ऐसे ही प्रश्न आपको ज़्यादातर पूछे जाते हैं। लेकिन कई बार इस तरीके से अगर पूछा जाए तो उसके लिए भी आपने तैयार रहना है, थोड़ा डिस्क्रिप्टिव भी पढ़ के जरूर जाना। प्रिय प्रवास में कितने सर्ग हैं? सत्रह सर्ग हैं, हम सब लोग जानते हैं, बहुत सही है ये कथन। और इसका प्रारंभ संध्या काल से हुआ है, बिल्कुल सही बात है। और यहाँ पर इन्होंने लिखा है, देखिए प्रारंभिक जो पंक्ति है कि दिवस का अवसान समीप था, गगन था कुछ लोहित हो चला, है ना, प्रिय प्रवास। और इसके जो रचयिता हैं हरिऔध जी हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन यहाँ पर जो तीसरी लाइन कह रहा है कि इसका अन्य नाम पत्रहीन नग्न गाछ है, तो ये वाली पंक्ति अपने आप में गलत है। क्यों? क्योंकि पत्रहीन नग्न गाछ जो रचना है देखिए ये किसकी है? नागार्जुन की एक मैथिली में रचित रचना है, जिसका नाम क्या है आपका? पत्रहीन नग्न गाछ है, जिसमें इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी इसी रचना पर मिला था। ये चीज़ भी आप याद रखिए, प्रगतिवादी कवि नागार्जुन की है, ना कि हरिऔध की रचना है। ठीक है, तो इसका जो अन्य नाम है देखिए, जो आपकी प्रिय प्रवास है, तो उसका नाम है ब्रजांगना विलाप। तो ये वाला आप जरूर पढ़ के जाइए, ब्रजांगना विलाप मतलब ब्रज के आंगन में विलाप हो रहा है। और उसी से आपने याद रखना है कि माँ यशोदा जो है उनकी जो स्थिति है वो वहाँ पर दर्शाई गई है कि वो विरह में, पुत्र के वियोग में जो वहाँ पर वो अपना तड़पती हैं, मतलब इस चीज़ को आपने देखना है प्रिय प्रवास में। तो यहाँ पर जो सही हो जाएगा, मतलब असंगत जो इसका होगा वो होगा विकल्प नंबर तीन, है ना, कि इसका अन्य नाम पत्रहीन नग्न गाछ है, तो यहाँ पर ये गलत है। चलिए आखिरी क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर भारतेंदु ने अपनी किस कृति में देशी राजाओं को रासब कहा है। तो ये वाला प्रश्न आपके लिए है कि भारतेंदु ने अपनी किस कृति में देशी राजाओं को रासब कहा है। तो रासब से आपको एक अर्थ तो ये रखना है याद कि रासब से क्या अभिप्राय है, गधा। गधा शब्द का इस्तेमाल उन्होंने किया था देशी राजाओं के लिए। ये किया था इन्होंने भारत दुर्दशा में। तो बहुत इंपॉर्टेंट रचना है भारत दुर्दशा, है ना। रोबहूँ मिलहूँ आवहूँ भारत बाई, हा हा भारत दुर्दशा देखी ना जाई। कुछ इस तरीके से इनकी पंक्तियां हैं। ये वाली पंक्तियां भी आपको ज़रूर याद रखनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है, है ना। और इसके अलावा भारतेंदु हरिश्चंद्र की कुछ और पंक्तियां भी हैं, उनको भी आप ज़रूर याद करके जाइए। अंधेर नगरी उनका नाटक है जो प्रहसन है, नीलदेवी नाटिका है और भारत भारती मैथिली शरण गुप्त की रचना है, इनकी नहीं है। इस चीज़ को भी आपने याद रखना है। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा भारत दुर्दशा। तो ये थे आज के लगभग पंद्रह बीस क्वेश्चंस, जिन क्वेश्चन से आपके बहुत सारे प्रश्न और भी बन जाएंगे अगर आपने सही तरीके से एक्सप्लेनेशन को देखा होगा, समझा होगा, सुना होगा। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है दोस्तों तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ जिसमें हम ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आपके बीच में उपस्थित होंगे। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।